हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हैं? ARMAN MOTIVATION में आप सबका स्वागत है। आज आपको एक स्वामी विवेकानंद जी का Anmol Vichar आपको बताने जा रहा हूं, जो आपको आपकी लाइफ को बदल देगा। उठो, जागो और तब तक मत रुको जब तक लक्ष्य की प्राप्ति ना हो जाए। जी हां दोस्तों, ऐसा स्वामी विवेकानंद कहते हैं कि अपने ज्ञानमय विचारों से सभी को प्रभावित किया। आइए जानते हैं स्वामी विवेकानंद के ऐसे Anmol Vichar जो आपको जीवन में हौसला देंगे, आपको जीने का सही मकसद मिलेगा। यही दुनिया है। यदि तुम किसी का उपकार करो तो लोग उससे कोई महत्व नहीं देंगे, किंतु ज्यों ही तुम उस कार्य को बंद कर दो, वे तुरंत तुम्हें बदमाश प्रमाणित करने में नहीं हिचकिचाएंगे। मेरे जैसे भावुक व्यक्ति अपने सगे स्नेहियों द्वारा ठगे जाते हैं। जिस दिन आपके सामने कोई समस्या ना आए, आप यकीन कर सकते हैं कि आप गलत रास्ते पर सफर कर रहे हैं। हम जितना ज्यादा बाहर जाएं और दूसरों का भला करें, हमारा हृदय उतना ही शुद्ध होगा और परमात्मा उसमें बसेंगे। एक शब्द में यह आदर्श है कि तुम परमात्मा हो। भगवान की एक परम प्रिय के रूप में पूजा की जानी चाहिए, इस या अगले जीवन की सभी चीजों से बढ़कर। यदि स्वयं में विश्वास करना और अधिक विस्तार से पढ़ाया और अभ्यास कराया गया होता तो मुझे यकीन है कि बुराइयों और दुख का एक बहुत बड़ा हिस्सा गायब हो गया होता। बाहरी स्वभाव केवल अंदरूनी स्वभाव का बड़ा रूप है। यह जीवन अल्पकालीन है, संसार की विलासिता क्षणिक है, लेकिन जो दूसरों के लिए जीते हैं वे वास्तव में जीते हैं। उठो मेरे शेरों, इस भ्रम को मिटा दो कि तुम निर्बल हो। तुम एक अमर आत्मा हो, स्वच्छंद जीव हो, धन्य हो, इंसान हो। तुम तत्व नहीं हो, नहीं शरीर हो। तत्व तुम्हारा सेवक है, तुम तत्व के सेवक नहीं हो। जब लोग तुम्हें गाली दें तो तुम उन्हें आशीर्वाद दो। सोचो, तुम्हारे झूठे दंभ को बाहर निकालकर वो तुम्हारी कितनी मदद कर रहे हैं। हम जो बोते हैं वो काटते हैं। हम स्वयं अपने भाग्य के निर्माता हैं। जीवन का रास्ता बना बनाया नहीं मिलता, इसे स्वयं को बनाना पड़ता है। जिसने जैसा मार्ग बनाया उसे वैसी ही मंजिल मिलती है। पवित्रता, धैर्य और उद्यम, ये तीनों गुण मैं एक साथ चाहता हूं। दोस्तों, स्वामी विवेकानंद जी का ये Anmol Vichar आपको कैसा लगा मुझे जरूर कमेंट करें। एक लाइक जरूर करें ताकि ये Anmol Vichar और लोगों तक जाए। मेरे चैनल को Please Subscribe करें। अपना ख्याल रखें और जिंदगी में आगे बढ़ें। धन्यवाद।